आपने बिरयानी की recipe तो बहुत सारी देखी होगी, लेकिन क्या आपने एक फाइव स्टार वाली चिकन दम बिरयानी की recipe देखी है जिसे हम घर पे आसानी से फटाफट से बना दें और आपको ज्यादा तामझाम करने की भी जरूरत ना पड़े। आपके मेहमान खाएं, आपके घर वाले खाएं और आपका नाम ही जपते रह जाएं। आज की चिकन दम बिरयानी की recipe कुछ ऐसी ही होने वाली है। आज हम बनाएंगे फाइव स्टार वाली चिकन दम बिरयानी की recipe और इस वीडियो को पूरा देख लेने के बाद एक बार इसे घर पे बनाना तो बिल्कुल बनता है। तो चलिए फिर recipe को शुरू करते हैं। फाइव स्टार वाली स्पेशल दम बिरयानी हम घर पे जब बनाएंगे तो उसके लिए एक किलो चिकन का इस्तेमाल करेंगे और उसके अंदर हम दही ऐड करेंगे एक कप। इस दही को हमने अच्छी तरीके से फेंट लिया है, ये खट्टा दही नहीं है, नॉर्मल दही है जो मार्केट में मिलता है, हम उसी का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद हम ऐड करेंगे इसके अंदर पाउडर मसाले। पाउडर मसाले मैं जब भी ऐड करूं भाई सबसे पहला चम्मच तो जाएगा मेरे स्पेशल सिलबट्टे मसाले का, उसी के साथ में जाएगा एक चम्मच शाही बिरयानी मसाले का, उसी के साथ में जाएगा एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच सिर्फ जाएगा हल्दी पाउडर का, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। और इन सभी मसालों को हमें चिकन और दही के साथ ऐड कर देना है। अब उसके बाद में हम लोग ऐड करेंगे इसके अंदर अदरक और लहसुन का पेस्ट। मैंने यहाँ पे दो चम्मच ऐड किया है, आप चाहें तो स्पाइसीनेस के लिए अदरक लहसुन और हरी मिर्च के पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देगा। चिकन दम बिरयानी के स्पेशल मैरिनेशन के लिए सबसे जरूरी चीज है बरिस्ता। अब यहाँ पे हमने फ्राई करी हुई प्याज रखी है, बढ़िया तरीके से मैंने फ्राई करी, एकदम ताजी बनाई है। एक कप का इस्तेमाल किया है, लेकिन मैंने एक चौथाई कप को बचा के रखा है जो कि हम लोग बाद में ऐड करेंगे। मैं आपको एक स्पेशल बिरयानी का लेयरिंग मसाला भी सिखाऊंगा। और उसके बाद हम नमक को तो भूल ही नहीं सकते, तीन चौथाई चम्मच मैंने नमक का इस्तेमाल किया है। सब चीजें आज मेजरमेंट में जाएंगी दोस्तों, बिल्कुल इसी तरीके से आप बनाइएगा। एक नींबू के रस का इस्तेमाल करेंगे, एक पूरा का पूरा नींबू लीजिए और इसको फेंकिएगा नहीं, ये हमारे बाद में बहुत काम आएगा। एक कप धनिया और पुदीना को बढ़िया तरीके से काट लीजिए और इसके अंदर ऐड कर दीजिए। लेकिन एक गलती मत कीजिएगा कि पुदीना के साथ उसके डंठल को मत काटिएगा, हमें पुदीना के पत्ते का इस्तेमाल करना है सिर्फ और धनिया के पत्ते का इस्तेमाल करना है। डंठलों को बचा के रखिए, हमारे बाद में काम आएंगे। फाइव स्टार वाली चिकन दम बिरयानी बनाने के लिए सबसे जरूरी चीज ये है कि आप फ्राई करी हुई प्याज का तेल ही इस्तेमाल करें। मैंने आधा करची ऐड किया है इसके अंदर और बढ़िया तरीके से आप इन सभी चीजों को एक बार अच्छे से मिक्स कीजिए। चिकन के ऊपर एक बढ़िया सी चमक आनी चाहिए दोस्तों, मैरिनेशन की एक बढ़िया सी खुशबू आनी चाहिए और यहाँ पे वो बिल्कुल आ रही है। यहाँ पे मैंने चिकन को अच्छे से मैरिनेट किया, मैंने एक घंटे के लिए इसको फ्रिज के अंदर रख दिया। आप चाहें तो इसको दो घंटे के लिए भी रख सकते हैं, चाहें तो एक पूरे दिन के लिए भी रख सकते हैं। उसके बाद मैंने एक प्रेशर कुकर का इस्तेमाल किया है क्योंकि मैंने आपको बताया था कि ये recipe काफी ज्यादा आसान होने वाली है। तो प्रेशर कुकर जैसे ही गर्म होगा मैं उसके अंदर एक करची ऐड करूंगा कौन सा वाला तेल, वही जिसके अंदर हम लोग ने बरिस्ता को बनाया था, फ्राई करी हुई प्याज का तेल, और कुछ खड़े मसाले को भी ऐड करूंगा, जिसमें मैं ऐड करूंगा एक दालचीनी को, तीन मैंने इस्तेमाल करी है काली वाली इलायची को, साथ में एक छोटी जावित्री, चार सूखी हुई लाल मिर्च, आधी चम्मच मैं इस्तेमाल करूंगा काली मिर्च का, छः से सात हरी वाली इलायची और आधी चम्मच लौंग। इसके अलावा आपको कोई भी चीज़ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इन खड़े मसालों को बढ़िया से गर्मा गर्म तेल के अंदर ऐड कीजिए। प्याज का उसके अंदर फ्लेवर तो है ही, साथ में मसालों का भी फ्लेवर आ जाएगा तो बिल्कुल झमाझम बिरयानी हो जाएगी। और इन मसालों को अच्छी तरीके से चटकाने के बाद दोस्तों हम ऐड करेंगे इसके अंदर दो प्याज को, जिनको हमने स्लाइस किया है, लेकिन स्लाइस इसका काफ़ी ज़्यादा पतला रखा है इस बार। जी हाँ, बरिस्ता से काफ़ी ज़्यादा आपको पतला स्लाइस रखना है। बरिस्ता बनाने की टेक्निक मैंने अपने दूसरे वीडियोस में भी बनाई है, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं। और इन दो प्याज़ों को हमें इतना पकाना है, इतना पकाना है कि इनका कच्चापन खत्म हो जाए, जिसके लिए आपको पाँच से छः मिनट लगेगा। बिल्कुल हाई फ्लेम पे रखिएगा। और उसके बाद में हम लोग इसके अंदर अब क्या करने वाले हैं, अब इसके अंदर हम लोग चिकन को ऐड करने वाले हैं। जब भी आप चिकन ऐड कर रहे हो, मैरिनेशन करके फ्रिज के अंदर रख रहे हो, तो उसको कम से कम 15 मिनट पहले आप निकाल लीजिए, जिससे उसका टेम्परेचर काफी ज्यादा रूम टेम्परेचर के हिसाब से आ जाए। इस टेक्निक से अगर आप बनाएंगे तो आपका जो चिकन है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। और मेरा यकीन मानिए आप, मैं आपको आज काफ़ी ढेर सारी टिप्स देने वाला हूँ, लेकिन मैं आपकी चिकन बिरयानी एकदम फाइव स्टार वाली आज बनवा के रहूँगा। बढ़िया तरीके से एकदम हाई फ्लेम पे हम चिकन की भुनाई करेंगे, पानी बिल्कुल ऐड नहीं करेंगे दोस्तों। हाँ, पानी इस बार बिल्कुल ऐड नहीं करना है हमें। पाँच मिनट तक हम इसकी हाई फ्लेम पे भुनाई करेंगे और धीमे धीमे समय के साथ ये चिकन अपना पानी छोड़ने लगेगा। हमें यही वाला जादू तो लेके आना था। हम बढ़िया तरीके से इस करची को चलाते जाएंगे, बिल्कुल तले के नीचे से प्रेशर कुकर के एकदम चलाते जाना है और चिकन को बिल्कुल पकाते जाना है। हमें यहाँ पे चिकन की भुनाई करते हुए बिल्कुल पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया सी टेक्निक बताऊंगा जिसमें बढ़िया से प्याज जो है इसके अंदर लिपट चुकी है, लेकिन अब आपको गैस को बंद कर देना है और इस प्रेशर कुकर को बिल्कुल साइड में रख देना है। इस वाली टेक्निक से मैं आपकी परफेक्ट फाइव स्टार वाली चिकन बिरयानी बनवाऊंगा। और अब आप एक कढ़ाई चढ़ा दीजिए, उसमें बहुत सारा पानी गर्म कीजिए और काफ़ी ढेर सारे मसाले हम इसके अंदर ऐड करने वाले हैं, आपके घर पे आसानी से मिल जाएंगे। तीन तेज़ पत्ता है, तीन काली वाली इलायची या फिर बड़ी वाली इलायची है, चार हरी वाली इलायची का इस्तेमाल किया है, एक चम्मच मैंने जीरा इस्तेमाल किया है, चार मैंने हरी वाली मिर्चों का भी इस्तेमाल किया है, धनिया के डंठल जो कि हम लोग ने काटे थे ना शुरू में बचा के रखे थे मैंने, और मैंने आपको बोला था ना नींबू को भी बचा के रखना है, वो भी बचा के रखा है। साथ में मैंने दो चम्मच नमक का भी इस्तेमाल किया है। और इन सभी चीज़ों को हमें पानी के अंदर ऐड कर देना है। दोस्तों आपकी बिरयानी से ज़्यादा टेस्टी ये पानी होना चाहिए, बिल्कुल ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। आपकी बिरयानी फ्लेवर ना हो लेकिन ये पानी के अंदर फ्लेवर होगा, तभी आपकी बिरयानी बिल्कुल चमकदार बनेगी, फाइव स्टार जैसी बनेगी। चावलों के अंदर हमें खिलापन रखना है, उसके लिए हमें इस्तेमाल करना है दो चम्मच देसी घी का। इससे चावल खिले तो रहेंगे, साथ में चिपकेंगे भी नहीं और टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। ये फाइव स्टार वाला सीक्रेट है जो मैं आपको बता रहा हूँ। और उसी के साथ में हम काफ़ी ढेर सारी क्वांटिटी में धनिया और पुदीना का भी इस्तेमाल करेंगे।
और साथ में हम लोग ऐड करेंगे इसके अंदर एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट, वो है केवड़ा वाटर का। अब केवड़ा वाटर एक टाइप का एसेंस होता है, यानी कि खुशबू देता है, जो कि मटन कोरमा में इस्तेमाल होता है, चिकन कोरमा में इस्तेमाल होता है, मटन बिरयानी, चिकन बिरयानी, इन सब चीज़ों में इस्तेमाल होता है। सिर्फ और सिर्फ 5 बूंदे आपको ऐड करनी, और अगर आपके पास ये नहीं हो तो थोड़ा सा आप गुलाब जल भी ऐड कर सकते हैं। पानी को कम से कम 5 मिनट तक के लिए आप बॉइलिंग पे चढ़ाइए, जिससे कि ये जितनी भी चीज़ें हम लोग ने ऐड करी हैं ये सब का सब अपना फ्लेवर पानी के अंदर रिलीज करें। और उसके बाद हम एक छन्नी लेंगे और इन सभी चीज़ों को हटा देंगे। भाई 5 स्टार वाली बिरयानी बन रही है घर पे, तो इन सब चीज़ों का क्या काम, आप ही बताओ मेरे को। और एक छन्नी की मदद से आप इन सभी चीज़ों को बिल्कुल हाल हटा दोगे। अब इन सब चीज़ों का तो कोई काम ही नहीं है, तो इन सब चीज़ों को हटा देना। थोड़ा बहुत जीरा बचेगा लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप उसको रहने दीजिएगा। अब हम बात करते हैं हमारे बासमती चावल की, जो कि राजा होते हैं बिरयानी के। मैंने 2 कप बासमती चावल का इस्तेमाल किया, उन्हें मैंने भिगो दिया था बिल्कुल शुरू में, जब मैं चिकन का मैरिनेशन कर रहा था ना, मैंने उसके पहले ही बासमती चावल को भिगो दिया था। आपके पास टाइम नहीं हो या अगर आप गलती से भूल गए हो तो कम से कम आधे घंटे के लिए आप बासमती चावल को पानी में भिगो दीजिएगा, उससे आपके जो चावल हैं एकदम परफेक्ट पकेंगे। और बासमती चावल को एकदम परफेक्ट वही 5 स्टार वाली बिरयानी जैसा कैसे पकाएं, मैं आपको बता देता हूं अभी यार। तो देखिए 6 से 7 मिनट के अंदर ये चावल जो है एकदम परफेक्ट तरीके से पक जाएंगे। दोस्तों मैंने यहाँ पे 5 मिनट बाद एक चावल का दाना निकाला, उसे तोड़ के देखा तो वो छोटे-छोटे टुकड़ों में बिखरने लगा। मैं समझ गया कि ये चावल मेरे से कहना चाह रहा है कि बस 1 से 1.5 मिनट में मैं अच्छी तरीके से पक जाऊंगा, यानी कि 90% पक जाऊंगा। तो मैंने क्या किया, फटाफट से इसको 1.5 मिनट बाद निकाल लिया। टोटल मेरे को बासमती चावल को पकाने में लगा 6.5 से 7 मिनट। बस दोस्तों इस चीज का ध्यान रखिए आप, बिल्कुल 5 स्टार वाली बिरयानी बनेगी। और एक परात ले ली मैंने, उसके अंदर सारे के सारे चावल को निकालना शुरू कर दिया। और हाँ, इसका पानी को निथार लीजिएगा और इसके पानी को बिल्कुल बचा के रखिएगा, बिल्कुल अमृत है, बिल्कुल आगे काम आएगा। मैं आपको बताऊंगा कैसे। भाइयों और बहनों, अब यहाँ पे चावल तो हम लोग ने निकाल दिए हैं साइड में। अब हम वापस आ जाते हैं हमारे चिकन के ऊपर। देखिए मैंने चिकन को 15 मिनट पकाया था ना, अभी चिकन अच्छी तरीके से गला नहीं, तो इसके अंदर आप 1 कप ऐड कीजिए चावल का पानी और इसको बिल्कुल हाई फ्लेम पे रख दीजिएगा। साथ में मैं आपको लेयर वाला मसाला बोला था ना, वो भी बता देता हूँ। उसके लिए मैंने यहाँ पे बरिस्ता लिया है, साथ में बिरयानी का शाही बिरयानी मसाला लिया है, उसके साथ में कटा हुआ हरा धनिया लिया है और साथ में पुदीना के पत्ते भी लिए हैं और बहुत ही ज़रा सा नमक भी लिया है। इन सभी चीज़ों को हम आपस में मिला देंगे। जी हाँ, जिससे एक बहुत ही बढ़िया सा स्वाद आएगा, एक बहुत ही बढ़िया सा लेयर वाला मसाला बनेगा। चिकन को अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए। अब इसके पीसेस को सेट कीजिए। जी हाँ, मैंने लेग पीस को ऊपर रख लिया ताकि लेग पीस जो है वो मेरा बिल्कुल ऊपर ही दिख जाए। और जैसे ही ग्रेवी के अंदर उबाल आ जाएगा, यानी कि बॉईल आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं, तो उसके बाद मैं क्या करूंगा, इसके अंदर चावल को ऐड करना शुरू कर दूंगा। 5 स्टार वाले एक टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं जो कि आपको किसी भी वीडियो में बताया नहीं होगा, वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए पहली लेयर होती है बहुत ही ज्यादा पतली, बिल्कुल पतली रखिएगा आप लोग। उसके ऊपर थोड़ा सा बिरयानी मसाला ऐड कीजिएगा लेयर वाला, जो कि मैंने आपको बनाना सिखाया था। अब ये वाले चावल जो है ना, चिकन की ग्रेवी के साथ बिल्कुल मिल जाएंगे। और उसके बाद जो दूसरी लेयर रहेगी ना वो काफ़ी ज़्यादा मोटी जाएगी, तो उसके लिए मैंने डेढ़ छन्नी ऐड किया है यहाँ पे बासमती का चावल और इसको एक करची की मदद से बिल्कुल हल्के हाथों से बिखरा दिया है अच्छी तरीके से, जिससे ये फैल जाए और चावल को बिल्कुल दबाना नहीं है आपको। उसके बाद मेरे भाइयों जो बिरयानी का लेयर मसाला है आप उसको बढ़िया तरीके से बिछा दीजिए और इसके बाद में इसके ऊपर ऐड करना है आपको चावल। तीन लेयर की बिरयानी बना रहा हूँ दोस्तों आपके सामने। जितने भी चावल बचे हुए थे मैंने सबके सब ऐड कर दिए और इसको बढ़िया तरीके से बिछा दिया। अब मैं आपको करची का नाच करा के दिखाऊंगा, यानी कि जो करची है वो ऐसी घूमेगी ऐसी घूमेगी कि पूरी ऊपर की लेयर को सपाट कर देगी, बिल्कुल प्लेन रहेगा। ऐसा लग रहा है कि मैं कोई रोड बना रहा हूँ, मैं कंस्ट्रक्शन का काम कर रहा हूँ, लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं बिरयानी बना रहा हूँ और ऐसी बिरयानी में आपको कला की ज़रूरत तो काफ़ी ज़्यादा पड़ेगी। मैंने अच्छी तरीके से ऐड कर दिया ये सब बिरयानी का लेयर मसाला और देसी घी आपको बिल्कुल बीच में ऐड करना है और देसी घी बिल्कुल कोनों कोनों में भी ऐड करना है, ये भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। दो चम्मच का इस्तेमाल करना है बस, उसके अलावा कुछ नहीं। अब मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ यहाँ पे येलो फूड कलर का। दोस्तों मैं यहाँ पे केसर के दूध का भी इस्तेमाल कर सकता था, लेकिन मेरे घर पे कुछ लोग जो हैं वो लैक्टोज इंटॉलरेंट है, यानी कि उन्हें दूध हजम नहीं होता, तो इसलिए मैं इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ। उसी के साथ में मैंने रेड फूड कलर का भी इस्तेमाल किया है। और अब मैं इसके अंदर एक कप चावल का पानी भी ऐड करूंगा। दोस्तों यहाँ पे आपको कोई बताता नहीं है, लेकिन सबकी चिकन बिरयानी नीचे से चिपकती है, लेकिन मेरी वाली नहीं चिपकेगी, ये मेरी गारंटी है। फटाफट से हमें प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देना है। अब मेन बात तो ये आती है कि हमें इसे कितनी देर पकाना है। तो प्रेशर कुकर की फ्लेम को कर दीजिए आप बिल्कुल हाई पे और इस प्रेशर कुकर के अंदर बस एक सीटी आने दीजिए। आपकी चिकन और चावल ऐसा गलेगा ना, ऐसा गलेगा ना कि आपके हाथों से टूट जाएगा। और प्रेशर कुकर को उठा के साइड में रखना है और साथ में उसे ठंडा होने देना है। और अब हम खोल के देखेंगे कि हमारी फाइव स्टार वाली होटल जैसी दम बिरयानी दिखती कैसे है। अब आपने घर पे बिरयानी तो बना ली, लेकिन इसकी खिचड़ी कैसे ना बनाए वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए ऊपर के चावल को करिए साइड में और नीचे आपने डालिए करची और ऐसे निकालिए तो देखिए ये मसाले वाले चावल इतने ज़बरदस्त, इतने लजीज और ऐसे मसाले में लिपटे हुए हैं कि आप खाएंगे आपको मज़ा आ जाएगा। ये मैंने आपको दिखाई पहली वाली लेयर। अब मैं आपको दिखाऊंगा दूसरी और तीसरी वाली लेयर, जो कि देख सकते हैं आप चावल एकदम सफ़ेद, एकदम रंगीन है, पीला है, साथ में सफ़ेद है, साथ में लाल है, जो हमने कलर डाला था उसकी वजह से। उसी के साथ में आप चिकन देखिए क्या ज़बरदस्त तरीके से चिकन हम लोग का चावल में लिपटा हुआ है। ये दोस्तों असली फाइव स्टार वाली चिकन दम बिरयानी की recipe है और ये थाली मैंने आपके लिए खास स्पेशल सजा के रखी है। देखिए तो आप ज़रा क्या रौनक है, क्या रंगत है।
और ऐसी थाली अगर आपको मिल जाए तो आप बस वीडियो को छोड़िए और हाल बैठ जाइए खाना खाने के लिए। उसी के साथ में भाई मेरे चिकन के पीसेस इतने ज़्यादा सॉफ्ट हैं और बिल्कुल भी चिपके नहीं है दोस्तों। हाँ, आपकी चिकन दम बिरयानी आपने बहुत बनाई होगी, काफ़ी बार चिपकी होगी, इस तरीके से बिल्कुल नहीं चिपकेगी। चिकन के पीसेस बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हैं, चावल के दाने बिल्कुल खिले हुए हैं। तो ये थी शेफ़ अमन बिसारिया की recipe दोस्तों। कैसी लगी आपको आप मेरे को बताइए कमेंट सेक्शन में। अगर आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो पे ज़रूर लाइक कीजिएगा और अगर आपको recipe वाकई में अच्छी लगी, आपने घर पे बनाई, तो चैनल पे सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, क्योंकि ऐसी बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ मैं आपके प्यार की वजह से लेके आता रहता हूँ। और हम फिर मिलेंगे ऐसी बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ के साथ फिर से एक बार। तब तक के लिए गुड बाय।